गुड बॉर्णिंग इस्टेट्स आज मैं आपको पार्ट पांच नोट पेड पढ़ाऊंगी उससे पहले मैंने आपको लेसन पढ़ाया था और उसको उपन करने का थरीका भी सबसे पहले आप अपक्रण कर लेंगे इसे सयले करेंगे-दन उसके आप क्या करेंगे मैं पर पर क्लिक करेंगे वीन आप तो में ऋपर किलिख करेंगे देखेए इन्हों न ही पर बताया अब है सबसे पहले हमने computer open किया उसके बाद हम program पे गए program पे जाते हैं तो यह ऐसे सरीज ऐसे आपकी एक बड़ी इसी लिस्ट खुल करके आ जाती है और उस ऐसे सरीज पर जाकर आप click करते हैं तो हमारी ऐसे सरीज उपन हो जाती है तो एसे सरीज में हम क्या करेंगे modepad पे जाके click कर देंगे इसके बाद आपका आता है अब notepad window open हो गए इसके बाद क्या आएगा file menu क्या होता है file menu में हम क्या करते हैं नई file बना सकते हैं उन्हें सुरक्षित मतलब save भी रख सकते हैं प्रानी फाइल है जो हमने पहले से अपने उसमें save करके रखी उनको हम क्या कर सकते हैं open close कर सकते हैं उनको बंद भी कर सकते हैं करने के लिए किसका प्रियोग करते हैं file menu में कौन कौन से command से होते हैं file menu में new open save और close यह 4 commands होते हैं इसके बाद हमें क्या करना है अब हमारे आगई फाइल को सुरक्षित करना फाइल तो आपने मेना ली अब उस फाइल को हमें save भी करना होगा हम save नहीं करेंगे तो जैसे आप computer को बंद करेंगे या आपने application से बहार आएंगे तो हमारी फाइल उसमें से खतम हो जाएगी उसको सेव करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा फाइल पर क्लिक करेंगे फाइल के क्लिक करने के बाद उससे जब क्लिक करेंगे तो आप उसके बाद क्या करेंगे से पर जाकर क्लिक करेंगे फिर उसके बाद वहां से पर क्लिक करेंग जो आपको याद रहे आपने वो लिख दिया उसके बाद हम क्या करेंगे सेव पर जाकर किलिक कर देंगे तो उससे क्या होगा आपकी जो फाइल आपने बनाई है वह कंपीटर के फाल में जाके सेव हो गई ऑद तेफ किया है अब आप इस फाइल को कि देंगे खुछना चाहत कर दें उसके लिए हमें क्या करना पढ़ेगा फिर से फाइल पर जाकर किलिक करेंगे कहां अब यहां पर क्या एगा ओपन कबड एक भी आपने नाम उस पर जाकर क क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद ने अब्रस में Stay सेव करके रखी वो फाइल हमारी ओपन हो जाएगी अब जब इसमें एक आता है एडिट मिनून का मतलब होता है कि हम जो भी उसमें चेंजिस करना चाहते हैं यह जो भी बदलाव करना जाते हैं वो कर सकते हैं कुछ करने के सबसे पहले आगे काट कट मिस काटना लिकिट जो सेलेक्टर के करने से वहे भाग मिट जाता है वगल भी चीज हमें अपनी फाइल में से हटानी है और हम गलत दिग गया उसको हटाने के लिए जैसे आंने नोट्बुक में एडिजर का यूज विश बिलत हो जात जो पिने लίका है उसको हटाना चाहले तो इसके लिए हमें क्या करना है सुम्माउस doorуб ला स्व्लेक्ट करेंगे और कट करने पर वयभाग मीड़े तो इसको कैसे करेंगे Select Test Area उसके इडिट में पर क्लिक करेंगे और कट पर क्लिक कर देंगे तो आपका उसके पाल में से फाइल में से ब्लाइड अच्छाएगा इसके बाद कपी-पेस्ट कपी-पेस्ट किया एक ही टेक्स में दो है दो से अधीवार लिखना हो तो जिसके आपको यह वर्ड बार बार आ रहा है और उस टॉसको पहले उतने पहाग सेट बस्केंद करने के लिग करेंगे उसके आपको पर क्लिक करेंगे उस लाइन को यह उस्थपट को जहां पर भी हमें लिकना है कहा ले角र तरहले करेंगे और फिर पेस्ट पर कर देंगे तो वह पार नीचे आपका पेस्ट मत तो आपका वहां से आके कॉपी हो गया और कोपी आपके नीचे आपने सको पेस्ट कर देंगे कि इसके सेट फॉंड सेट फॉंड क्या होता है जैसे अक्षर है उनका प्रकार आपको बदलना है आप चाहते हैं कि जो हमने लिखे हैं वह मतलब मारे नियू स्टाइल में या अलगी स्टाइल में बड़े चोटे जैसे भी आप उसको करना चाहते तो आप एडिट मेनी पर कि क्या होगे है आपकी श्क्रीं पर क्या जाएगा मैं पर मस्कर्णक से टेक्स तै कर सकते हैं उसके बाद बंद भी करना होगा आपका काम क् fiscap कर दी क्या पूरा है आपको क्या अपकी बन करें elder कि हमें क्या करेंगे फाइल पर क्लिक करेंगे उसके बाद हम एक्जिट पर क्लिक कर देंगे तो उससे क्या होगा हमारी जो नोटपेड है वो क्लोज हो जाएगा थेंक्यू